हाय एवरीवन, मैं हूं जसस्विनी। आप सबको बहुत बहुत स्वागत करती हूं हमारे divine spiritual channel Jasaswini the divine feminine vlogs में। फ्रेंड्स, आज की इस video में मैं शेयर करने जा रही हूं Akshaya Tritiya पर आप क्या खरीदेंगे ताकि आपके जीवन में बहुत प्रॉस्पेरिटी में भर जाए आपके जीवन। ओके फ्रेंड्स, अगर आप सोना नहीं खरीद सकते, चांदी नहीं खरीद सकते क्योंकि वो बहुत प्रेशियस है, तो आप बहुत कम खर्च में क्या खरीद सकते हैं ताकि आपके जीवन से सारी परेशानियों का अंत हो जाए, आपके पास माँ महालक्ष्मी दौड़ती भागती हुई आए आपके घर में एंड कभी वापस मुड़कर नहीं लौटे। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए जानते हैं आपको क्या खरीदना है। फ्रेंड्स, अगर आप ज़्यादा पैसा खर्च करके सोना चांदी नहीं खरीद सकते तो आपको खरीदना है जौ। जौ खरीदिए। ये इसको सोने के समान आ, माना गया है फ्रेंड्स। इसका अगर आप आ, दान करते हैं तो ये पूरा सोने की दान के जैसा आ, इसका महत्व है। सो फ्रेंड्स, आपको जौ ज़रूर खरीद कर लाना है, जौ का दान भी करना है एंड कुछ जौ को अपनी कियारी में भी लगा दीजिए एंड कुछ जौ को आप एक रेड कलर के कपड़े में बांध कर अपनी पूजा घर में या फिर आप लॉकर बॉक्स में धन रखने के जगह पर आप रख सकते हैं। ये बहुत लाभकारी है। ओके फ्रेंड्स, इसके साथ साथ आपको आप और क्या खरीद सकते हैं फ्रेंड्स, आपको खरीदना है फ्रेंड्स ग्यारह गोमती चक्र एंड ग्यारह कौड़ी एंड इनको आप बांध कर येलो कलर के कपड़े में रख सकते हैं, नहीं तो रेड कलर के कपड़े में रख सकते हैं। अगेन वही आप उसमें थोड़ा केसर, थोड़ा कुमकुम, थोड़ा हल्दी, थोड़ा चंदन गंगा जल में मिलाकर लगाइए एंड माँ महालक्ष्मी को अर्पित करें एंड उसको भी पूजा करें। इन सब सामग्री को पूजा करके आप रख सकते हैं अपनी पूजा घर में या फिर लॉकर बॉक्स में। आपका जीवन हमेशा के लिए प्रॉस्पेरिटी से भर जाएगा। इसके साथ साथ फ्रेंड्स आप और क्या खरीदेंगे फ्रेंड्स, इस दिन Akshaya Tritiya पर आप ज़रूर खरीद कर लाएं पीली सरसों, उसको भी आप रखिए पूजा स्थान में। फ्रेंड्स, आपको मिट्टी का घड़ा, मिट्टी का कलश, उसको भी खरीद कर लाना है। जब आप घड़ा किसी दूसरे को दान में देते हैं, ये बहुत पुण्य का काम है। अगर आप दान में देना चाहें तो दे दीजिए डेफिनेटली। जैसे कि आपको जौ का दान करना है, मिट्टी का घड़ा दान करना है। ओके फ्रेंड्स, आप उसको लाकर अपने खुद के घर में भी रख सकते हैं एंड दान में भी दे सकते हैं। ये बहुत लाभकारी है। और फ्रेंड्स, आप कमल के गट्टे उसको खरीद कर लाएं। उसके साथ साथ फ्रेंड्स आपको हल्दी का जो गांठ है उसको भी खरीद कर लाना है। एंड फ्रेंड्स धनिया, उसको आप बिल्कुल भी भूलिएगा मत फ्रेंड्स, आप डेफिनेटली धनिया को भी खरीद कर लाएं, वो चाहे हरा हो या फिर सूखा। फ्रेंड्स, इन सब सामग्री को आप डेफिनेटली घर में खरीद कर लाएं ताकि आपके घर में बरकत हमेशा बनी रहे पूरा साल भर। क्योंकि ये Akshaya Tritiya का दिन एक ऐसा ऑस्पिशियस डे है फ्रेंड्स। ये आप जो भी करते हो ना उसमें आपको बहुत अक्षय पुण्य मिलता है। सो फ्रेंड्स, डेफिनेटली आप अपने घर के छत के ऊपर पानी भी रखें चिड़ियों के लिए, वो भी बहुत बड़ा उपाय है।
एंड फ्रेंड्स, किसी गरीब व्यक्ति को अगर खाना खिला सकते हैं उसको भी खिलाइए, कुछ दान धर्म कीजिए ताकि पितृ जो हैं वो भी संतुष्ट रहें आपसे। सो फ्रेंड्स, आपने सुना अनजाना एंड इस video को आप डेफिनेटली नीडी लोगों के साथ शेयर कीजिएगा फ्रेंड्स, ताकि मतलब उनसे ब्लेसिंग्स आप तक पहुंचे। ओके फ्रेंड्स, मेरी इस चैनल को डेफिनेटली सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि मैं जब भी कोई video अपलोड करूं आप तक टाइमली पहुंच सके। फ्रेंड्स, मैं जसस्विनी आप सबको बाय बाय बोल रही हूँ, विदा ले रही हूँ। मिलते हैं हम अगली video में, तब तक के लिए God bless you, bye bye, blessings for you all.